Hello everyone, good afternoon. कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे UP TGT LT grade भर्ती के Subject Combination के बारे में बात करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप लोग बीएड किए हैं, टीजीटी एलटी ग्रेड की भर्ती देखना चाहते हैं तो आपका जो है ग्रेजुएशन में Subject Combination होना चाहिए। तो क्या-क्या कॉम्बिनेशन होना चाहिए, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। साथ ही इस वीडियो में ये भी बताऊँगा कि जिनका कॉम्बिनेशन नहीं बनना है उनको क्या करना चाहिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। टीचिंग एग्जाम की पल पल की लेटेस्ट ऑथेंटिक अपडेट पाने के लिए अभी कभी चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जो भी अपडेट आए वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से मिल सके। तो जितने भी लोग चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि जो भी अपडेट आए वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से मिल सके। अभी मैं आपको बताऊंगा कि बीटेक वाले टीजीटी एलटी ग्रेड की वैकेंसी देख सकते हैं या नहीं देख सकते हैं, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। देखिए, अगर आप लोग देखिए टीजीटी की जो भर्ती आती है, एलटी ग्रेड की जो भर्ती आती है, इसमें आप लोग जो है एक सब्जेक्ट के टीचर बनेंगे, ठीक है। देखिए, जैसे अगर आप लोगों को जो है हिंदी का जो है शिक्षक बनना है तो आपका ग्रेजुएशन में कौन-कौन सा सब्जेक्ट होना चाहिए। देखिए, ग्रेजुएशन में अगर आपका हिंदी है तो हिंदी के साथ जो है आपका संस्कृत होना अनिवार्य है। अगर आप लोग हिंदी के टीचर बनना चाहते हैं तो आपका ग्रेजुएशन में हिंदी होना चाहिए और हिंदी के साथ संस्कृत होना चाहिए। अगर जिनका जैसे ग्रेजुएशन में संस्कृत नहीं है, हिंदी केवल ही है, तो उनका या तो फिर इंटर में संस्कृत हो, तब आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। अब जिनका इंटर में भी नहीं है, ग्रेजुएशन में भी नहीं है, केवल हिंदी लिए हैं, तो वो हिंदी के टीचर कैसे बनेंगे अभी मैं लास्ट में आपको बताऊँगा, ठीक है। और साथ ही इसमें जो है देखिए, ग्रेजुएशन में आपका कॉम्बिनेशन होना चाहिए और बीएड की डिग्री होनी चाहिए। ये देखिए, अब बात करते हैं गणित के बारे में। जैसे मैथ का टीचर आपको बनना है तो आपका बीए या तो बीएससी में गणित होना चाहिए। देखिए, बहुत सारे बच्चों में ये सवाल रहता है कि मेरा लास्ट में ये सब्जेक्ट छूट गया था, तो दो साल आपके सब्जेक्ट वो होने चाहिए, सेम सब्जेक्ट, ओके। जैसे आपका हिंदी संस्कृत है तो हिंदी संस्कृत आप लोग जो है दो, दो साल मतलब पढ़े हों। जैसे मैथ हो तो मैथ आप लोग फर्स्ट ईयर सेकेंड में पढ़े हों या सेकेंड ईयर थर्ड ईयर में पढ़े हों। वैसे फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर तो सभी लोगों का रहता है, तो दो साल आप लोग पढ़े हों। फाइनल से मतलब नहीं होता कि फाइनल में मैंने ये सब्जेक्ट छोड़ दिया है तो मैं दे पाऊँगा या नहीं दे पाऊँगा, बिल्कुल आप लोग दे पाएंगे। तो आप दो साल पढ़े हों, ओके। तो मैथ का टीचर बनना है तो बीए में आप लोग मैथ पढ़े हों या तो आप बीएससी में पढ़े हों, दो साल, ठीक है। और साथ ही आपका बीएड होना चाहिए। जैसे गृह विज्ञान का जो है टीचर बनना है तो गृह विज्ञान से आपका जो है ग्रेजुएशन होना चाहिए, ओके। इसमें कोई भी सब्जेक्ट नहीं मांगता, केवल आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए होम साइंस से, ओके। उसके बाद उर्दू से, तो उर्दू से आपका होना चाहिए क्या, ग्रेजुएशन होना चाहिए, ठीक है। अंग्रेजी, देखिए अंग्रेजी में किसी भी सब्जेक्ट की आवश्यकता नहीं होती है, केवल अंग्रेजी आप लोग दो वर्ष पढ़े हैं तो आप लोग टीजीटी देख सकते हैं इंग्लिश से, ओके, डाउट क्लियर। चलिए उसके बाद जैसे संस्कृत, संस्कृत से आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए, ओके। तो संस्कृत से आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए तो आप लोग संस्कृत के जो है एग्जाम दे सकते हैं, संस्कृत टीचर बन सकते हैं। जैसे वाणिज्य, तो आपका बीकॉम होना चाहिए, बस सब्जेक्ट इसमें नहीं देखा जाता है, आपका बस बीकॉम कंप्लीट होना चाहिए, बस आप लोग वाणिज्य के जो है शिक्षक बन पाएंगे।
देखिए कृषि के तो आपका एग्रीकल्चर आपका होना चाहिए, ठीक है ना। बीएससी एग्रीकल्चर से आप लोग प्रशिक्षित हों, आप लोग जो है आवेदन इसमें कर पाएंगे। सब में बीएड डिग्री होना अनिवार्य है सब में, ठीक है ना। देखिए अब कला, तो आप जो है कला से जो है डिग्री लिए हों, बॉम्बे आर्ट्स वाले भी आते हैं, जैसे केवल आप लोग ग्रेजुएशन वगैरह किए हैं ना, तो बॉम्बे आर्ट का जो है छः मंथ का एक साल का आता है, तो बॉम्बे आर्ट भी आप लोग किए हैं ना, तब भी आप लोग जो है कर सकते हैं। वैसे कला है आपका ग्रेजुएशन में, तब भी आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए जैसे आपको जो है फिजिकल एजुकेशन का टीचर बनना है तो आपका जो है फिजिकल एजुकेशन होना चाहिए ग्रेजुएशन में। यहाँ पे देख सकते हैं माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश द्वारा प्रदत्त इंटरमीडिएट प्रमाण पत्र अथवा उसके समकक्ष कोई अन्य अर्हता एवं राज्य सरकार के शिक्षा विभाग द्वारा जो है सीपीएड प्रमाण पत्र अथवा समकक्ष कोई अन्य वैधता, आपका जो है फिजिकल एजुकेशन होना चाहिए। अब जैसे आपको जो है साइंस का टीचर बनना है तो ग्रेजुएशन में यानी कि बीएससी में आपका जो है फिजिक्स केमिस्ट्री दोनों सब्जेक्ट आपके होने चाहिए, तभी आप लोग साइंस में फिल कर पाएंगे फॉर्म, ओके ना। साइंस का टीचर बनना है तो फिजिक्स केमिस्ट्री आपका होना चाहिए। जीव विज्ञान तो आपका जो है क्या क्या होना चाहिए ग्रेजुएशन में, जंतु विज्ञान होना चाहिए और वनस्पति विज्ञान होना चाहिए, जूलॉजी बॉटनी आपका होना चाहिए। सामाजिक विज्ञान, इसमें ही ज़्यादातर लोगों का नहीं बनता है, देखिए हिंदी में नहीं बन पाता है लोगों का और सामाजिक विज्ञान में। अब देखिए यहाँ पे जैसे सोशल साइंस का टीचर आपको बनना है तो ये चार सब्जेक्ट दिख रहे हैं ना, इतिहास, भूगोल, राजनीतिक शास्त्र और अर्थशास्त्र। इन चारों सब्जेक्ट में दो सब्जेक्ट आपके होने चाहिए, कोई भी दो सब्जेक्ट, चाहे तो इतिहास भूगोल हो, चाहे राजनीतिक इतिहास हो, ये हो, मतलब दो सब्जेक्ट चारों में से आपके होने चाहिए। ग्रेजुएशन में दो वर्ष आप लोग पढ़े हों तो भी आप लोग जो हैं सामाजिक विज्ञान के टीचर बन पाएंगे, ओके। अब देखिए यहाँ पे कौन सा सब्जेक्ट बचा, संगीत, तो संगीत से आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए, यहाँ पे देख सकते हैं जो भी आपके पास हो। उसके बाद क्या बचा आपका, बस हो गया। अब डाउट बहुत सारे बच्चों में ये है कि जैसे बहुत सारे बच्चे बीटेक वगैरह किए रहते हैं तो बीटेक वाले बच्चे जो है टीजीटी की भर्ती नहीं देख पाएंगे, वो एलिजिबल नहीं है टीजीटी भर्ती के लिए। एलटी ग्रेड में उनके लिए वैकेंसी आती है, कंप्यूटर की पोस्ट आती है, तो उसमें बीटेक मांगा जाता है, बीई मांगा जाता है। तो जो भी बच्चे जैसे बीटेक बीई किए हैं तो वो एलटी ग्रेड की भर्ती देख सकते हैं, कंप्यूटर, कंप्यूटर की जो है पोस्ट आती है, ओके। अब जैसे देखिए जिनका कॉम्बिनेशन नहीं बनना है तो वो क्या करें कॉम्बिनेशन बनाने के लिए। देखिए अगर आप लोग जैसे ग्रेजुएशन में हिंदी है, संस्कृत नहीं है आपका, आप लोग जैसे हिंदी का टीचर बनना चाहते हैं तो आप लोग एक सब्जेक्ट यानी कि संस्कृत से प्राइवेट बीए कर सकते हैं, दो वर्ष का होगा, किसी ओपन यूनिवर्सिटी से आप लोग कर सकते हैं, इग्नू हो गया, राजर्षि टंडन हो गया, तो यहाँ से आप लोग अपना एकल विषय से कर सकते हैं संस्कृत। अब जैसे आपका जैसे सोशल स्टडी के बारे में बात करें, ठीक है ना, इसमें जो भी एक सब्जेक्ट की कमी है तो उस सब्जेक्ट से आप लोग कर सकते हैं। सपोज आपका ग्रेजुएशन में हिस्ट्री है और वो तीनों में से कोई भी आपका नहीं है तो आप लोग पॉलिटी से कर सकते हैं, या तो इकोनॉमी से कर सकते हैं, या तो जियोग्राफी से कर सकते हैं। तो एक सब्जेक्ट से आप लोग अपना जो है ग्रेजुएशन फिर से कर सकते हैं। दो वर्ष का आपका होगा, ओपन यूनिवर्सिटी से होगा। ओके, तो ये बिल्कुल सेम ही होता है कॉम्बिनेशन एल टी ग्रेड का और टीजीटी भर्ती का, ठीक है ना। तो कुछ भी डाउट्स आपके और रह गए हों तो आप लोग कमेंट बॉक्स में डाउट क्लियर कर सकते हैं, या तो इंस्टा पे भी आप लोग मुझे डीएम कर सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ। मिलते हैं अगली वीडियो पे। Thank you so much, thanks for watching. Channel को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thank you so much.